संसद भवन से पांच किलोमीटर की दूरी, इंडिया गेट से दो किलोमीटर की दूरी पर, राष्ट्रपति भवन से पांच किलोमीटर की दूरी पर एक जांच चल रही है। प्रगति मैदान से 400 मीटर दूर दिल्ली के दिल के बीचों बीच जमीन के नीचे खोदा जा रहा है। ये खुदाई सरकार के खर्चे पर की जा रही है, यानी ASI भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की टीम इस काम में जुटी हुई है। कहा जा रहा है कि महाभारत काल के सबूत तलाशे जा रहे हैं। तीन हजार साल पुरानी निशानियों को तलाशने का काम हो रहा है। जिस जगह पर खुदाई हो रही है, बताया जा रहा है कि वहां विदेश की टीम भी आएगी। इस खुदाई के पीछे सरकार की मंशा आखिर क्या है? क्या इतिहास के बारे में कोई ऐसा सबूत तलाशा जा रहा है जो कोई नैरेटिव बनाने के में इस्तेमाल होगा? अब तक क्या-क्या पता चला है, आगे क्या पता चलने वाला है, पूरी जानकारी हमारी इस रिपोर्ट में देखिए।
दिल्ली का पुराना किला 300 एकड़ में फैला है, लेकिन किले के अंदर की जमीन के भीतर 3000 साल पुरानी सभ्यता मौजूद है। किले के बाहर जो शिला लगी है उस पर भी महाभारत काल का जिक्र किया गया है। साथ में यह भी जिक्र किया है कि यह किला
ये अपने गांव में स्टेशनरी बिजनेस शुरू करके हर महीने दो लाख कमा रहे हैं। आपके गांव में भी ये करना है तो ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
जिस टीले पर स्थित है वो महाभारत काल में इंद्रप्रस्थ रहा होगा। ASI यानी आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया अब उसी का पता लगाना चाहती है, लिहाजा खुदाई का काम जारी है। उन्नीस सौ चौवन से लेकर अब तक चार बार खुदाई हो चुकी है। पांचवी बार दिल्ली के पुराने किले की ASI खुदाई कर रहा है। चार बार की खुदाई के दौरान ASI को मुगल काल, सल्तनत काल, राजपूत काल, गुप्त काल, कुषाण काल, मौर्य काल के सबूत मिले थे।
ऊपर के लेवल पे जो है मुगल काल के हमें एविडेंस मिले हैं, जिसमें एक हमें बड़ी प्राचीर का प्रमाण मिलता है और लाइम कंक्रीट से बनी जो है एक फ्लोर एरिया हमको मिला है और जो एविडेंसेस हैं हमको कॉइन्स भी मिले हैं उसमें मुगल काल के और उनसे संबंधित जो है बर्तनों के टुकड़े भी मिलते हैं। उसके नीचे के लेवल पे हम आते हैं तो सल्तनत काल के हमें काफ़ी प्रमाण यहाँ मिले हैं, जिनको कि हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं उस काल के सिक्कों और बर्तनों से ही।
जी, मतलब यानी कि सबसे ऊपर मुगल और उसके बाद
और उसके नीचे सल्तनत काल और ये जो है राजपूत काल का एक स्ट्रक्चर है जिसमें एक हम आइडेंटिफाई करते हैं कि दीवार के साथ में जो है एक गार्ड सेल हमको यहाँ पे मिला है।
जी। जी।
और यहाँ पे जो हमको बर्तनों के प्रकार मिलते हैं वो जो है टिपिकल जो राजपूत काल में जो सामग्री यूज़ होती थी वो एविडेंस हमको यहाँ पे मिलते हैं। तो हम ये देखते हैं कि क्रम से मुग़ल, सल्तनत, फिर राजपूत, उसके नीचे जब हम लेवल पे आते हैं तो गुप्त काल के हमको एविडेंस हैं। ये एरिया जो था गुप्त काल में यहाँ पे कोई शायद पॉटर्स हाउस था, क्योंकि हमको करीब करीब आठ डेबर जो है एक ही स्ट्रक्चर के अंदर से मिले हैं और एक डेबर पर जो है बड़ी सुंदर गुप्त काल के ब्राह्मी में जो अभिलेख भी है, जिससे उस कालखंड को हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। उसके नीचे के लेवल पे जब हम यहाँ पे एक्सकेवेट किए करके देखें देखते हैं तो यहाँ हमको कुषाण काल का एक हाउस कॉम्प्लेक्स मिला है। फर्दर उसके आगे के ट्रेंच में मौर्य काल से संबंधित रिंगवेल जो है एक वो मिला है।
पुराने किले की एक बार फिर खुदाई हो रही है। ASI को उम्मीद है कि मौर्यकाल से पहले की जो सभ्यता है उसके सबूत किले के अंदर मौजूद है। संभवतः वो महाभारत काल के हो सकते हैं। जैसा कि दावा किया जाता है कि ये जिस टीले पर बना है वो महाभारत काल का इंद्रप्रस्थ है।
अभी जहाँ खुदाई चल रही है, जहाँ लेबर्स काम कर रहे हैं, इसमें हम जो है मौर्य काल से नीचे के लेवल प्री मौर्य काल तक हम लोगों ने एक्सकेवेट किया है। लगभग 600 से 800 ईसा पूर्व तक की कहानी अभी तक हम समझ पाए हैं। उसके बाद हमें जो एक सिल्ट डिपॉजिट मिलता है, रिवराइन डिपॉजिट है, जो कि फ्लड का एक इंडिकेशन है कि यहाँ उसके प्रमाण मिले हैं और किन्हीं कारणों उसके नीचे पिछले वर्षों में हम लोग खुदाई नहीं कर पाए थे, तो इस साल उस लेवल से नीचे जाके नेचुरल सॉइल तक टच करने के लिए देखना कि बीच में क्या कोई और सभ्यता के प्रमाण हैं, तो क्या सबसे प्राचीनतम सभ्यता इस जगह पर कौन सी थी।
मौर्य काल से नीचे अब आप लोगों ने खुदाई एक तरह से शुरू कर दी है।
जी, उसके नीचे के लेवल पे हम लोग जाने का प्रयास कर रहे हैं।
जो मौर्य का समय था उस सभ्यता को यहाँ पर उससे काफी नीचे, यानी कि मौर्य जो सभ्यता है और प्री मौर्य सभ्यता जो है वहां तक फिलहाल खुदाई का काम चल रहा है। और इसके नीचे बताया जा रहा है कि जो बाढ़ के इंडिकेशन है वो यहाँ पर मिले थे, मिट्टी जो है वो काफ़ी ज़्यादा जमा हुई थी। अब ASI की यानी कि पुरातत्व विभाग की कोशिश ये है कि नेचुरल सॉइल तक, यानी कि जहाँ तक बिल्कुल निचली सतह है वहाँ तक ASI खुदाई करके पहुँच सके, ताकि पता लगे कि सबसे शुरुआत में जब यहाँ पर इंद्रप्रस्थ हुआ करता था, पांडवों ने यहाँ पर जब शहर बसाया था, तो वहाँ तक प्रमाण मिल सके। क्योंकि जो इतिहास में ये सारी चीज़ें दर्ज हैं, लिटरेचर में ये सारी चीज़ें दर्ज हैं, लेकिन आ, सबूत जो हैं वो जुटाए जा सके। पिछली बार जब यहाँ पर खुदाई हुई थी तो क्योंकि बाढ़ का काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर पानी था और उस वजह से, मिट्टी की वजह से खुदाई का काम बंद हो गया था। लेकिन अब ASI की कोशिश ये है कि नीचे तक, यानी कि सबसे पहली सभ्यता जो थी वहां तक पहुंचा जा सके और इंद्रप्रस्थ को खोजा जा सके।
साल 2013 और 2017 की ASI की खुदाई में मौर्यकाल का इतिहास मिल चुका है। ASI के मुताबिक ये 2500 साल पहले के इतिहास के तथ्य हैं।
उससे पहले भी ASI ने जो खुदाई की थी उसमें भी लगातार सबूत मिल गए, जिनको पुराने किले के भीतर सजो कर रखा गया है। उनके चित्र भी लगे हैं जिसको पुराने किले के भीतर जाकर देखा जा सकता है। हर काल की निशानियां मौजूद हैं।
पूरी तरीके से इस तरीके के बोर्ड्स यहाँ पर लगाए हुए हैं जिसमें डायग्राम के जरिए समझाया गया है कि कौन सी सभ्यता कब थी और क्या-क्या रिकवर हुआ है। वसंत जी, आप हमें इस पुराने किले में अब तक ASI क्या-क्या ढूंढ पाई है, क्या ढूंढना बाकी है, इन तस्वीरों के माध्यम से समझाइए।
देखिए, ये मैं आपको दिखाऊं, ये पूरा हमारा एक्सकेवेटेड एरिया है जो अभी तक हम लोगों ने एक्सकेवेट किया है। और इसमें हम देखते हैं कि ऊपर से लेकर नीचे तक, चूँकि स्लोप में हमने एक्सकेवेशन किया है, तो यहाँ हमें जैसे मुग़ल काल के एविडेंसेस मिले हैं, सल्तनत काल इन ट्रेंचेस में हमने एक्सपोज किया है। ये आप देख रहे होंगे एक फोर्टिफिकेशन वॉल यहाँ पे जैसे रन कर रही है, पत्थर और चूने गारे से जो उसको बनाया गया है। यहाँ पे ये राजपूत काल का जो गार्ड सेल वाला स्ट्रक्चर है और उससे संबंधित पॉटरी यहाँ पे हमको मिली हुई है। ये गुप्त काल के अवशेष हैं जिसमें पकी मिट्टी की ईंटों का प्रयोग किया गया है मकान में बनाने के लिए। उसके नीचे के लेवल पे जब हम आते हैं तो ये जो है शुंग कुषाण काल का एक हाउस कॉम्प्लेक्स है जो आपको यहाँ थोड़ा सा बेहतर तरीके से दिखेगा। ये वो हाउस कॉम्प्लेक्स है जिसमें कुषाण काल की बड़ी साइज की जो पकी मिट्टी की ईंटें हैं उससे दीवारें हैं और उसके पहले जो कच्ची मिट्टी की ईंटें से ये दीवारें बनाई गई थी। ये आप देख रहे होंगे ईंटों की साइज़ जो है लगभग यही साइज़ है जो पकी मिट्टी की ईंटों की साइज़ है, लेकिन ये मिट्टी ईंटें पकाई नहीं गई। बाद में जो है ईंटों को पकाने का प्रचलन शुरू हुआ। तो ये एक पूरा हाउस कॉम्प्लेक्स हमको यहाँ पे नज़र आता है। ये इसका गेट, एंट्रेंस गेट रहा होगा इस घर का। और इसके नीचे के लेवल पे जब हम यहाँ एक्सकेवेट करते हैं, जो सीढ़ी यहाँ पे आपको नज़र आ रही होगी, तो ये जब गहराई में हम यहाँ से गए, इसमें हमको मौर्य काल के अवशेष प्राप्त हुए इस ट्रेंच में, जिसमें प्रमुख रूप से एक ये रिंग वेल, जो मौर्य काल का एक टिपिकल आइडेंटिफिकेशन फीचर भी है, तो ये रिंग वेल हमको यहाँ पे मिला है, जो कि पकी मिट्टी की ईंटों से रिंग्स बना के कुआं बनाया गया और जब रिंग डालने के लिए जो गड्ढा खोदा गया उसकी लाइन भी यहाँ हमें साफ पकड़ में आती है। ये मौर्य काल का एक पूरा एविडेंस है।
दिल्ली देश की राजधानी है। दिल्ली को मुगलों ने भी राजधानी बनाया था। धार्मिक मान्यताओं के मुताबिक महाभारत काल में पांडवों ने भी दिल्ली यानी तब के इंद्रप्रस्थ को राजधानी बनाया था। उसी इंद्रप्रस्थ के साक्ष्य तलाशने की कोशिश हो रही है, क्योंकि इससे पहले कभी भी दिल्ली में इंद्रप्रस्थ की तलाश नहीं हुई, जबकि दिल्ली के कई ऐतिहासिक शहरों का जिक्र आता है। लालकोट, किला राय पिथौरा, सिरी, दीन पनाह, जहांपनाह, तुगलकाबाद, फिरोजाबाद, शाहजहानाबाद। अब पुराने किले के अंदर 2500 साल से पहले की सभ्यता के साक्ष्य तलाशे जा रहे हैं। अभी ये कार्य करीब 100 मीटर के दायरे में किया जा रहा है। इस स्थान पर करीब 100 लोगों की टीम इस मुहिम में जुटी है।
अलग-अलग तरीके के जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो उनके पास हैं, जैसे कि जो आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट के लोग हैं, क्या-क्या इंस्ट्रूमेंट्स आप इस्तेमाल करते हैं ताकि चीज़ों को सही तरीके से निकाला जा सके?
जैसे कि ये ब्रश है, हम पेंट ब्रश से जो भी हमारे आर्टिफैक्ट्स है, जो हमारे ऑब्जेक्ट्स निकलते हैं उनके ऊपर की मिट्टी साफ़ करने के लिए हम ये वाला ब्रश या फिर इस टाइप का टूथ ब्रश यूज़ करते हैं जो छोटे ऑब्जेक्ट्स होते हैं। और एक नाइफ़ यूज़ करते हैं जिससे कि हम मिट्टी को स्क्रेप करने के लिए या फिर मिट्टी साफ़ करने के लिए भी उसको यूज़ करते हैं। और और भी तरीके के कुछ ऑब्जेक्ट जैसे एक ब्रश होता है जिसको फ्रेश, इस ब्रश को इस तरह पकड़ कर देन इस तरह करा जाता है।
इसे कैसे काम करते हैं इस ब्रश से, थोड़ा समझा सकते
ज़्यादा प्रेशर भी नहीं डाला जाता कि फ्लोर के एविडेंस या फिर कोई भी एविडेंस मिट जाए। हम हल्का इससे लूज सॉइल हटाने के लिए इसको तब यूज़ करते हैं, ज़्यादा यूज़ नहीं करते इसको।
हैं? लूज सॉइल हटाने के लिए।
हाँ जी।
और कैंची और चाकू का क्या का, काम होता है यहाँ
चाकू बेसिकली जैसे कि यहाँ पे हमारे जो स्ट्रक्चर है, हमें इसके बीच से जैसे सॉइल निकालनी है, हमें इसके बीच के जो उसका बाइंडिंग मटेरियल जो उसको जोड़ रहा है वो हमें निकालना नहीं है, तो हम इसको निकालने के लिए हल्का हल्का स्क्रेप करने के लिए, जस्ट निकालने के लिए और साफ़ करने के लिए उसको तब यूज़ करते हैं हम इसको, नाइफ़ को या शार्प चीज़ों को।
पर? कई सारी सभ्यताओं के यहाँ पर सबूत मिल चुके हैं अब तक की खुदाई में। अभी क्या-क्या आप लोगों को मिला है, कुछ समझा पाएंगे आप इनमें से? ये देखिए, कुछ ऐतिहासिक जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर मिली हैं, हालांकि सब अलग-अलग जगहों से निकली हुई हैं। कुछ ये वो साक्ष्य हैं जो अलग-अलग सभ्यताओं की ओर इशारा करते हैं। क्या-क्या मिला है आपको थोड़ा समझाएंगे?
अ, हमें अलग-अलग टाइप की चीज़ें मिली है, जैसे हमें सबसे ज़्यादा पोट्री मिलती है यहाँ पे। पोट्री मतलब मिट्टी के बर्तन, तो इस टाइप की हमें पोट्रीज़ मिलती हैं और हम इसको अलग-अलग तरीके से आइडेंटिफाई करते हैं। जैसे कि ये वाली जो पोट्री है हमें मुग़ल टाइम की मिलती है। अब इसमें हमें अलग-अलग तरीके की अ, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है जिससे हमें पता लगता है कि ये अलग-अलग टाइम की पोट्रीज़ हैं। अब जैसे कि इस टाइप की मिली है, यहाँ पे wavy structure, wavy sorry design मिल रहा है, तो ये मुग़ल टाइम की है और इसमें लाइन्स है, तो उससे हमें पता लगता है मुग़ल टाइम की पोट्रीज़ होंगी।
2500 साल पुराने साक्ष्य asi को मिल चुके हैं। चुनौती उस साक्ष्य को तलाशने की है जो आस्था से भी जुड़ी है, जो भारत का गौरवपूर्ण इतिहास है, जिसका जिक्र तो अक्सर होता है, वो है इंद्रप्रस्थ, जो पुराना किला के बाहर लगे शिलालेख पर भी चस्पा है। तो अबुल फजल की किताब आईन अकबरी में भी इंद्रप्रस्थ का जिक्र है, जिसको इंद्रपथ कहा गया है। शम्स सिराज अफीम की किताब तारीख फिरोज शाही में भी इंद्रप्रस्थ का जिक्र है। आईन अकबरी में इंद्रपथ का जिक्र है। बौद्ध स्रोतों में भी इंद्रप्रस्थ का जिक्र मिलता है और इसे कुरु महाजनपद की राजधानी बताया गया है। asi के पहले चीफ अलेक्जेंडर कनिंघम का मानना था कि पुराना किला इंद्रप्रस्थ की जगह बनाया गया है।
थी, ये बहुत स्पष्ट है। और उसके बाद लगातार इंद्रप्रस्थ का उल्लेख इवन मेडाइवल पीरियड में, मैं अगर कहूँ कि केवल इस्लामिक सोर्सेज पे हम जाएं तो ये अकबरनामा है, आईन अकबरी, इसमें इंद्रप्रस्थ का उल्लेख आपको प्राप्त होगा। शम्स सिराज अफीफ इंद्रप्रस्थ का उल्लेख कर रहा है। कम से कम पाँच छः ऐसे मेडाइवल सोर्सेज हैं, इस्लामिक सोर्सेज हैं जिसमें इंद्रप्रस्थ नाम से इंद्रप्रस्थ का उल्लेख है। इसके पीछे अब जाइए, फिर एंशिएंट पीरियड में अगर जाइए तो जो बुद्धिस्ट सोर्सेज हैं, बौद्ध साहित्य है, उसमें इंद्रप्रस्थ का उल्लेख हमको प्राप्त होता है। जो सोलह महाजनपद आ रहे हैं उसमें कुरु जनपद मिल रहा है हमें, अंग मगध काशी कोसल वज्ज मल्ल चेदिवत्स कुरु पांचाल अस्मक अवंती मत्स्य सूरसेन गांधार और कंबोज, उसमें कुरु महाजनपद मिल रहा है। तो पूरी कंटिन्यूटी में महाभारत से लेके अब तक इंद्रप्रस्थ बहुत ठीक तरीके से भारत के हृदय स्थल के रूप में, भारत के केंद्र के रूप में स्थापित हमको दिखाई दे रहा है।
इंद्रप्रस्थ का पहली बार जिक्र कब हुआ तो इसे जानना समझना है तो महाभारत काल को समझना होगा। पौराणिक मान्यता है कि महाभारत युद्ध से पहले भगवान श्री कृष्ण हस्तिनापुर शांतिदूत बनकर जाते हैं। महाराजा धृतराष्ट्र से पांडवों का हक मानते हैं, लेकिन दुर्योधन नहीं मानता। फिर भगवान कृष्ण ने पांच गांव मांगे। इंद्रप्रस्थ जिसे श्रीपत कहते हैं दिल्ली में मौजूद है। स्वर्णप्रस्थ जिसे आज का सोनीपत माना जाता है। पांडुप्रस्थ जो आज का पानीपत है। व्याघप्रस्थ जो आज का बागपत है। तिलप्रस्थ जो आज का तिलपत है।
वो इंद्रप्रस्थ के रूप में ही स्थापित है। मैं आपको बताऊं कि 1910 तक के जो रेवेन्यू रिकॉर्ड्स हैं, आप उठा के देखिए उनको, उसमें ये पूरा इलाका मौजा इंदरपत के नाम से दर्ज है। दूसरे जो आपको एक घटना का मैं उल्लेख करूं कि महाभारत युद्ध से ठीक पहले, युद्ध से ठीक पहले जब भगवान कृष्ण जाते हैं दुर्योधन के पास और वो पाँच ग्राम की बात करते हैं कि अगर आधा राज्य नहीं दे सकते कौरव पांडवों को तो वो केवल पाँच ग्राम दे दें। उन पाँच ग्राम में इंद्रप्रस्थ, सोनीपत जिसे स्वर्णप्रस्थ कहा जाता है, पांडुप्रस्थ जिसे पानीपत आज की डेट में कहा जाता है, व्याघ्रप्रस्थ जिसे बागपत कहा जाता है और तिलप्रस्थ जिसे तिलपत आज की डेट में कहा जाता है। हरियाणा और उत्तर प्रदेश में ये सारी जगहें और दिल्ली में ये पांचों जगहें, पांचों ग्राम मौजूद हैं। ये आपके पास एकदम पूरी तरह से बहुत ठीक तरीके से इसके हमारे पास लिटरेरी रिकॉर्ड्स हैं अब तक के, पूरी कंटिन्यूटी में है, इसलिए उसकी खोज शुरू हो गई है।
पांडवों का एक गांव है व्याधप्रस्थ, यानी आज के बागपत जिले के सोनौली में।
ये अपने गांव में स्टेशनरी बिजनेस शुरू करके हर महीने दो लाख कमा रहे हैं। आपके गांव में भी ये करना है तो ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
साल 2018 में asi को खुदाई के दौरान महाभारत कालीन अवशेष मिले थे, जिसमें रथ, तलवार, मुकुट जैसे अवशेष मिले थे। ऐसे में माना यही जा रहा है कि इंद्रप्रस्थ यानी दिल्ली में भी खुदाई के दौरान महाभारत काल के सबूत मिल सकते हैं।
सर, अगर हम बात करें तो इंद्रप्रस्थ जब राजधानी यहाँ पर पांडवों से जो इतिहास में लिखा हुआ है, करीब तीन हज़ार साल पहले की वो सभ्यता है। तो अभी आप लोग मौर्य सभ्यता और उस प्री मौर्य सभ्यता के आसपास आप लोग खुदाई कर रहे हैं, तो तीन हज़ार साल में से हम क्या माने कि करीब कितनी सभ्यताओं को कितने साल तक आप लोग खुदाई कर चुके हैं और इंद्रप्रस्थ तक पहुंचने में और कितना, कितने फिट खुदाई बाकी है या कितने और साल पीछे जाना बाकी है?
देखिए, अभी तक हम यदि कालक्रम से बात करें तो लगभग ढाई हज़ार साल की सभ्यता के लगातार अवशेष हमको यहाँ पे मिल चुके हैं। और एक अनुमानतः जो एक डिपॉजिट की हम बात करते हैं तो ये देखा जा रहा है कि लगभग 14-15 मीटर का यहाँ पर कल्चरल डिपॉजिट होगा, जिसमें से लगभग 11 से 12 मीटर तक हम लोग एक्सकेवेट कर चुके हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।